तो डियर स्टूडेंट, आज के इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों के समस्त में BA 3rd semester का इकोनॉमिक्स यानी अर्थशास्त्र का पूरा का पूरा मॉडल पेपर क्वेश्चन पेपर प्रस्तुत करूंगा। जिन जिन भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज में स्टूडेंट के आने वाले दिनों में इकोनॉमिक्स यानी अर्थशास्त्र की परीक्षा होगी, उनको ये कंप्लीट वीडियो जरूर देखनी चाहिए। इससे कई सारे फ़ायदे मिलेंगे आपको। पहली बात तो पता चलेगा कि इकोनॉमिक्स का इस बार कैसा पेपर आने वाला है, उसमें कौन-कौन से क्वेश्चन जो परीक्षा में बार-बार रिपीट हो रहे हैं, जो कि इस बार भी आएंगे, उनकी जानकारी मिलेगी। तो बिना देरी को वीडियो को शुरू करेंगे और वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलेगी। आप लोग खुद ही बोलेंगे कि हाँ सर, बहुत ज़्यादा, अ, हेल्प मिली आपकी वीडियो से। प्रूफ के तौर पे देख लीजिए, आपका बीए है, सेमेस्टर आपका थर्ड यानी कि तृतीय सेमेस्टर है, ये प्रीवियस ईयर का मॉडल पेपर है। सब्जेक्ट आपका इकोनॉमिक्स यानी अर्थशास्त्र है। समय दो घंटे का है, कुछ यूनिवर्सिटी तीन भी दे रही है, लेकिन अब दो ही घंटे का हो गया है, ठीक है। पचहत्तर का पूर्णांक होता है। सबसे पहले अतिलघुत्तरीय क्वेश्चन आते हैं और अतिलघुत्तरीय प्रश्न का उत्तर देने से पहले कुछ दिशा निर्देश दी जाती है, इनको पढ़ लेना, फिर क्वेश्चन की ओर बढ़ना है। तो अतिलघुत्तरीय का पहला प्रश्न है कि कौटिल्य के अनुसार धन की परिभाषा दीजिए या फिर धन को परिभाषित कीजिए। और एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिए, ठीक है। कई बार परीक्षा में रिपीटेड है और इस बार भी पूरी उम्मीद है एक प्रश्न फंसेगा आपकी परीक्षा में, ठीक है। जो जो मैं प्रश्न बताऊंगा इनको विशेष करके आपको जरूर तैयार कर लेना है। बाकी क्वेश्चन तो बहुत सारे हैं, लेकिन ज़्यादा जिनकी आने की उम्मीद है, जो बार बार रिपीट हो रहे हैं, उनको मैं आपको जरूर बताऊंगा, ठीक है। इस वीडियो के माध्यम से सिर्फ आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेलेक्ट कराएंगे, बाकी इन सभी का उत्तर कहाँ पर मिलेगा, कैसे मिलेगा, उसकी भी जानकारी हम आपको दे देंगे, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि, आ, बहिर्गमन सिद्धांत क्या है। तो ये क्वेश्चन बहुत कम आता है, तो इस बार भी उम्मीद है कि मुश्किल ही आएगा, ठीक है। लेकिन जो ऊपर वाला है कौटिल्य के बाद, आप लोग कौटिल्य के बारे में तो सुने होंगे, कौटिल्य के बारे में जानते होंगे। तो इनके अनुसार धन जो होता है, वेल्थ जिसको बोलते हैं इंग्लिश में, इसकी परिभाषा देना, जो कि एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। और ये वाला बहुत कम उम्मीद है आने की। वणिकवाद, वणिकवाद कभी-कभी आ जाता है क्वेश्चन, तो इसके बारे में आपको थोड़ा पढ़ लेना, ठीक है। ये आप लोगों के लिए सत्तर प्रतिशत महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है, नोट कर लीजिए इसको भी। अगला जो आप लोगों की परीक्षा में हंड्रेड परसेंट फंसेगा, एडम स्मिथ के दर्शन को बताइए, एडम स्मिथ के अनुसार दर्शन के बारे में बताइए, ठीक है। ऐसे प्रश्न देखने को मिल सकते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या सिस्मॉन्डी समाजवादी था? एडम स्मिथ और सिस्मॉन्डी प्रमुख अर्थशास्त्री हैं, ठीक है, यानी कि प्रमुख विद्वान हैं, जिन्होंने अर्थशास्त्र में अपना झंडा गाड़ा है। अर्थशास्त्र में बहुत सारे अपने अपने विचार प्रस्तुत किए हैं ताकि जो फाइनेंस है, इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक है, वो और अच्छे से, अ, ग्रो कर सके, जो आर्थिक चीज़ें हैं वो स्ट्रॉन्ग हो सकें, ठीक है। तो इसके बारे में इन्होंने बहुत सारे अलग-अलग मत दिए हैं, अलग-अलग अपने विचार रखे हैं, तो इनसे संबंधित प्रश्न आएंगे, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो इस तरह के पाँच या दस क्वेश्चन अतिलघुत्तरे में पूछे जाते हैं। कुछ यूनिवर्सिटी में पाँच आते हैं अतिलघुत्तरे में, कुछ में आते हैं दस, ठीक है। ये डिपेंड करता है कि यूनिवर्सिटी कौन सी है, लेकिन क्वेश्चन जो है सभी यूनिवर्सिटी के लिए महत्वपूर्ण है। उसके बाद आ जाएंगे हम खंड बाकी और जहाँ पर आपको तो क्वेश्चन देखने को मिलेंगे लघु उत्तरीय, ठीक है। और लघु उत्तरीय प्रश्न का उत्तर देने से पहले यहाँ पर कुछ दिशा निर्देश दी जाती हैं, जिसमें भी आपको दिशा निर्देश पढ़ लेना है, फिर क्वेश्चन की ओर बढ़ना है, ठीक है, पढ़ लीजिए। तो लघु उत्तरीय का पहला प्रश्न है कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के आर्थिक विचारों का संक्षेप में वर्णन कीजिए। मतलब कि जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जो कि फादर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है, यानी कि संविधान के लेखक हैं, इन्होंने आर्थिक विचार क्या प्रस्तुत किए हैं भीमराव अंबेडकर जी के अनुसार, वो आपको बताना, जो कि एक रामबाण क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट फंसेगा। मैं आपको मोहर लगा के दे रहा हूँ, नोट कर लीजिए, हमारी मेरी बात रिकॉर्ड कर लीजिए, ठीक है। और ये क्वेश्चन भी नोट कर लीजिए, अगर परीक्षा में नहीं आया तो आप लोग बोलिएगा। चैनल को अनसब्सक्राइब कर लीजिएगा, जो बोल आपको बोलना होगा, गाली जो भी आपकी इच्छा होगी, आपके अंदर जो भड़ास होगी वो आप लोग बोल दीजिएगा, लेकिन इस प्रश्न का उत्तर जरूर तैयार करिएगा, ये क्वेश्चन आएगा पक्का। और इसका उत्तर कहाँ पर मिलेगा उसकी जानकारी हम आपको दे देंगे भी। अगला प्रश्न है कि पंडित दीनदयाल उपाध्याय के आर्थिक दर्शन पर प्रकाश डालें, यानी कि पंडित दीनदयाल उपाध्याय के अनुसार आर्थिक इनके क्या विचार हैं, आर्थिक यानी कि इकोनॉमिक्स को इन्होंने किस प्रकार प्रभावित किया है, इन्होंने क्या क्या विचार बताए वो आपको बताना है। हालांकि क्वेश्चन हमेशा नहीं आता है, तो ये आप सभी के लिए सत्तर प्रतिशत उम्मीद है प्रश्न फंस सकता है, बाकी कम उम्मीद है आने की, ठीक है। अगला जो एक हंड्रेड परसेंट प्रश्न फंसेगा, नोट करिए इसको भी। प्लेटो के आर्थिक विचारों को संक्षेप में लिखिए। प्लेटो एक प्रमुख विद्वान है, ठीक है, और इनके अनुसार प्रश्न हमेशा फंसता है, तो इनके आर्थिक विचार क्या क्या हैं वो आपको लिखना है। एक रामबाण क्वेश्चन पक्का फंसेगा, अभी नोट कर लीजिए। इसका उत्तर कहाँ पर मिलेगा उसकी जानकारी हम आपको भी दे देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि धन के परिभ्रमण सिद्धांत को समझाइए। ये भी क्वेश्चन हमेशा नहीं आता, कभी कभार आता, तो आप पढ़ भी सकते हैं इसको और इसका उत्तर इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला प्रश्न है कि यदि माल्थस जीवित होता तो क्या वह नौ माल्थसवादी होता? तो माल्थस पे जुड़ा एक क्वेश्चन आएगा, अब कौन सा आएगा इसकी कोई गारंटी नहीं है, तो माल्थस के बारे में आपको थोड़ा पढ़ जरूर लेना है, ठीक है। तो सेम टू सेम क्वेश्चन आने की गारंटी नहीं, लेकिन माल्थस जुड़ा एक आधा क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। अगला प्रश्न है कि पूर्ति अपनी मांग स्वयं उत्पन्न करती है, व्याख्या कीजिए। पूर्ति और मांग, ठीक है, इसके बारे में आपको जरूर पढ़ लेना, मांग खास करके, ठीक है, जिसको डिमांड बोलते हैं, किसी चीज़ की भाई डिमांड होती नहीं है तो डिमांड होगी, ठीक है, और तो उस चीज़ का उत्पादन होगा, ठीक है, और उस चीज़ सप्लाई की जाएगी, ठीक है। और जब भाई कोई चीज़ ज़रूरत पड़ेगी तो उसकी डिमांड होगी तभी वो पूर्ति होगी। जैसे कि मान लीजिए कोई किराना स्टोर है, उस पर मान लीजिए चीनी समाप्त हो गई, ठीक है, तो लोग क्या करेंगे, चीनी की डिमांड करेंगे, भाई कस्टमर आएगा चीनी मांगेगा तो आपके पास है नहीं, तो अगर आपको उनकी पूर्ति करना है तो अपना भाई उत्पादन करना पड़ेगा या फिर कहीं से आप लोगों को मंगाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये वही चीज़ है जो कि एक महत्वपूर्ण प्रश्न साबित हो सकता है एग्जाम में, ठीक है। अगला है कि मार्शल की प्रतिनिधि फर्म की धारणा का विश्लेषण कीजिए। क्वेश्चन आता है लेकिन बहुत कम आता है, तो आप पढ़ भी सकते हैं इसका उत्तर और इग्नोर भी कर सकते हैं। हमारा मकसद वही है कि आपको वही क्वेश्चन बताए जिनके आने की ज़्यादा संभावना हो। अगला क्वेश्चन कि बाम ठीक है, बावर्क के ब्याज सिद्धांतों को स्पष्ट कीजिए। बाम बावर्क जो कि एक प्रमुख विद्वान है, इनके अनुसार जो इंटरेस्ट होता है उसके क्या क्या सिद्धांत है, ठीक है, उसके बारे में आपको लिखना है, जो कि एक महत्वपूर्ण प्रश्न साबित हो सकता है, हमेशा नहीं आता, लेकिन कुछ उम्मीद है प्रश्न फंस सकता है। बाकी अगर ज़्यादा टाइम नहीं है एग्जाम को, मान लीजिए कि पाँच छः दिन है एग्जाम को, तो इस प्रश्न का उत्तर मत तैयार करें। अगर दस दिन से ज़्यादा है, पंद्रह दिन है, बीस दिन, महीने, दो महीने, तो इस प्रश्न का उत्तर तैयार कर सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद आ जाएंगे हम खंड सा की ओर, जहाँ पर आपको दीर्घ उत्तर यानी कि विस्तृत उत्तर क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो सेम टू सेम इसमें भी पूरी दिशा निर्देश दी गई, आपको पढ़ लेना है, फिर क्वेश्चन की ओर बढ़ना है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, वीडियो को देखते रहिए, काफ़ी हेल्प मिलेगी। आप लोग खुद ही बोलेंगे कि सर आपने जो बताया था वही क्वेश्चन आए। लघु उत्तर सॉरी दीर्घ उत्तर का पहला प्रश्न है कि महात्मा गांधी जी के आर्थिक विचारों की समीक्षा कीजिए, वर्तमान भारतीय परिस्थितियों में आप उनके विचारों को कहाँ तक उपयुक्त समझते हैं। मतलब महात्मा गांधी जी ने क्या क्या आर्थिक यानी कि फाइनेंस यानी इकोनॉमिक्स को लेकर क्या क्या आइडिया बताए हैं, उनके बारे में लिखना है। फिर उसके बाद उसको कम तुलना करना है कि आज के समय में, ठीक है, वर्तमान समय में जो भारतीय की परिस्थितियाँ हैं, कंडीशन है, ठीक है, उनके जो विचार है महात्मा जी की, महात्मा गांधी जी के, वो किस प्रकार उपयोगी हैं आज के परिस्थितियों के समय में, ठीक है, परिस्थितियों में, लोगों के जीवन में या फिर लोगों के चीज़ों में, ठीक है। तो वही आपको बताना है कि महात्मा जी के आर्थिक विचार पहले प्रस्तुत कर देना है, फिर इस समय यानी कि आज मान लीजिए कि वर्तमान समय में भारतीय जो लोग हैं उनकी परिस्थितियों में किस प्रकार इनके जो विचार हैं वो उपयोगी हैं, ये क्वेश्चन कह रहा है, जो कि एक महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है कि आर्थिक विचारों में अमर्त्य सेन के क्या योगदान है। हालांकि क्वेश्चन हमेशा नहीं आता, लेकिन सत्तर प्रतिशत उम्मीद है प्रश्न फंस सकता है, बाकी उम्मीद तो नहीं है। अरस्तु जो कि हंड्रेड परसेंट वाला क्वेश्चन हमेशा फंसता आता है, ऐसी कोई परीक्षा छूटी नहीं जिसमें क्वेश्चन ना आया हो। अरस्तु जो कि एक प्रमुख विद्वान है, समाजशास्त्री हैं, अर्थशास्त्री हैं, राजनीतिज्ञ हैं, ठीक है, और इन का क्वेश्चन हमेशा आया। तो अरस्तु जो कि हैं, इनके आर्थिक विचार क्या क्या है, इन्होंने किस प्रकार आर्थिक चीज़ों के बारे में एक्सप्लेनेशन किया है, उसके बारे में बताया है, ठीक है, एक रामबाण क्वेश्चन नोट कर लीजिए। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वणिकवाद के प्रमुख आर्थिक सिद्धांतों की विवेचना कीजिए। अगर आपके पास समय है तो इसका उत्तर तैयार करें, अदरवाइज इग्नोर भी कर सकते हैं, कभी आता कभी नहीं आता, ठीक है। अगला कि माल्थस के आर्थिक विचारों का संक्षेप में वर्णन कीजिए। तो माल्थस जुड़ा एक क्वेश्चन आएगा, ठीक है, नोट कर लीजिएगा, एक क्वेश्चन फंसेगा पक्का। उसके बाद नीचे क्वेश्चन है कि सिस्मांडी के आर्थिक विचार, सिस्मांडी भी प्रमुख विद्वान है, इनके आर्थिक विचार क्या क्या है, इसके बारे में भी आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। पीगू के प्रमुख आर्थिक विचार क्या क्या है, ये क्वेश्चन बहुत कम आता है, इसको इग्नोर कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि जेवंस जो कि एक प्रमुख अर्थशास्त्री हैं, राजनीतिज्ञ हैं, इनके अनुसार आर्थिक विचार क्या क्या इन्होंने बताया वो आपको लिखना है, ठीक है। ओके, तो इस प्रकार आपको आपकी परीक्षा में प्रश्न देखने को मिलेंगे।
इकोनॉमिक्स में, यानी कि इकोनॉमिक्स जो पेपर होगा अर्थशास्त्र का, उसमें इस प्रकार के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। अति लघु दीर्घ उत्तर तीन टाइप के क्वेश्चन आएंगे। इस बार परीक्षाएं लिखित ही होंगे, ध्यान रखेंगे। और आप चाहे जिस भी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हो, इसमें दिए गए जितने भी प्रश्न हैं मॉडल पेपर, अगर आप इनको अच्छे से तैयार करके जाते हैं तो आप मैं भरोसा दिला रहा हूँ, गारंटी भी ले रहा हूँ कि आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी। मैं ये नहीं कहूँगा आपको कि बता दूँ कि सारे क्वेश्चन यहीं आएंगे। मैं ये मॉडल पेपर से आपको मैं बता दूं कि कम से कम पाँच से छः क्वेश्चन तो ज़रूर आपको देखने को मिलेंगे। मैं ये नहीं कहूँगा कि पूरे क्वेश्चन आएंगे, लेकिन पाँच से छः या चार पाँच क्वेश्चन तो पक्का आएंगे, ठीक है। और उनको आपको ज़रूर तैयार कर लेंगे। और आप अगर आपके पास समय है तो पूरे मॉडल पेपर में जितने भी प्रश्न देंगे इनका उत्तर तैयार कर सकते हैं। अगर सभी नहीं कर सकते तो विशेष करके जो मैंने आपको बताया इनको ज़रूर तैयार कर लीजिएगा, आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी। कम से कम मैं बोल रहा हूँ कि आपको पच्चीस से तीस नंबर कम से कम की बात कर रहा हूँ, इतनी तो हेल्प मिल जाएगी। बाकी पैंतीस से चालीस नंबर की भी हो सकती है, ठीक है। और इन सभी प्रश्नों का उत्तर अभी के लिए अगर आप प्राप्त करना चाह रहे हैं तो इंटरनेट, अ, सबके मोबाइल में ही गूगल पे जाइए, सर्च करिए, ठीक है। जो भी प्रश्न का उत्तर जानना है आपको तुरंत आंसर मिल जाएगा। आप लोग स्मार्ट स्टूडेंट हैं। बाकी जल्दी हमारी जो क्वेश्चन आंसर वाली सीरीज चली रही है, ठीक है, और जब हमारी अर्थशास्त्र की क्वेश्चन आंसर वाली वीडियो आएगी तो उसमें आपको हम आंसर भी बता देंगे और आंसर आपको सेंड भी कर देंगे, ठीक है। तो अभी के लिए आप धीरे धीरे एग्जाम की तैयारी करिए। जो जो मैंने क्वेश्चन बताया इनको आपको विशेषकर ध्यान देना है। और ये आपका अपना ही चैनल success2u है, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आपको सभी प्रकार की जो वीडियोज है मिलती रहें। जय हिंद।